ये मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को ये ना लगे कि भाई हमें CDS में कोई पर्टिकुलर ऑर्डर फॉलो करना पड़ता है है ना। देखो पर्टिकुलर ऑर्डर आपको फॉलो करना पड़ता है जब आप अपनी पर्सनल स्ट्रेंथ और वीकनेसेस की बात करते हैं। जैसे कि भाई हमारे पास चार महीने हैं, इन चार महीने में हम चीज़ों को डिटरमाइन करना चाहते हैं कि भाई हमें प्रिपरेशन किस बेसिस पे करनी है। अब कई लोग क्या करते हैं कि इसमें अपने सबसे पहले जो सबसे अपनी स्ट्रेंथ वाला टॉपिक है, सब्जेक्ट है, वो उठा लेते हैं। जैसे कि हम पॉलिटी की बात करें तो एटलीस्ट थोड़ा ईजी पड़ जाता है, है ना। उसमें कंसेप्चुअल चीज़ें इतनी ज़्यादा नहीं होती, याद करने के लिए ज़्यादा होता है, लेकिन कंसेप्चुअल चीज़ें इतनी ज़्यादा नहीं होती। लेकिन अगर ओवरऑल अगर हम लक्ष्मीकांत के बेसिस पे देख रहे हैं तो सिलेबस बहुत ह्यूज आ जाता है, बहुत वास्ट आ जाता है, समझ में नहीं आता कितना पढ़ना है। एक चैप्टर में भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है, उसमें कितना कवर करना है। तो वो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि भाई पॉलिटी में हमें ये कवर करना है, वो कवर करना है, लेकिन समझने में दिक्कत नहीं आती। जैसी कंसेप्चुअल चीज़ें हमारी ज्योग्राफी में या साइंस में आ जाती है ना, वैसी कंसेप्चुअल चीज़ें हमारी हिस्ट्री में नहीं आएंगी। हिस्ट्री में तो एक स्टोरी की तरह चल रही है, ठीक है। आप अब पॉलिटी में भी अब देखा जाए ना तो वो भी स्टोरी की तरह ही है कि भाई इंडिया में कैसे काम धाम चलता है, वो आ जाता है, है ना। तो कोई भी सब्जेक्ट उठा सकते हैं, सारे सब्जेक्ट्स हमारे इक्वली इंपॉर्टेंट। अब क्योंकि यहाँ मैं किसी पर्सनल बंदे की स्ट्रेटेजी फॉलो नहीं कर सकता और यहाँ मैं अपनी पर्सनल स्ट्रेटेजी भी फॉलो नहीं करना चाहता क्योंकि वो हर किसी के लिए एप्लीकेबल नहीं हो सकती, है ना। कि भाई पहले मैंने ज्योग्राफी उठा ली, फिर मैंने हिस्ट्री उठा ली, कुछ भी उठा लो, सारी चीज़ें बराबर जो है वो हमारे लिए ज़रूरी है। इकोनॉमिक्स की बात की जाए दस पंद्रह के बीच में क्वेश्चन वहाँ से भी आ रहे हैं, पॉलिटी की बात की जाए दस पंद्रह के आराम क्वेश्चन वहाँ से भी आ रहे हैं। अगर difficulty level की बात की जाए तो इकोनॉमिक्स थोड़ा सा डिफिकल्ट साइड पे ज़्यादा पड़ जाएगी आप लोगों की, तो कोशिश ये रहेगी कि इकोनॉमिक्स हम पहले कवर कर लें, है ना। ज्योग्राफी के जस्ट बाद हमारी यही कोशिश रहेगी कि हम इकोनॉमिक्स सबसे पहले कवर करें एंड then economics के बाद में हिस्ट्री या पॉलिटी या साइंस में से कोई भी हम उठा सकते हैं, ठीक है। ये टॉपिक्स हमें इस तरीके से ही फ्लो में लेके चलने हैं और आप लोग अपना जो फ्लो है वो स्टार्टिंग से लेके एंड तक मेंटेन करके चलें।